नमस्कार आप देख रहे हैं फिल्मी बीट गंदी चाले चल कर जीत गई साक्षी चुनाओ में हराया पूर्वी को काफी जादा हैरान परेशान हुए पूर्वी बीरेद्र फिल यहां पर साक्षी ने फिर से अपनी गंदी चाल चल कर पूर्वी को चुनाओ में माद दे दी है यहां पंचाय चुनाओ में यहां जीत गई है साक्षी यह सब कुछ किया है किस तरीके से आई आई आपको बताते हैं वेलाब देखेंगे कि साक्षी किस तरीके से घिनावनी हरकत यहाँ पर भी करती नजर आती है। उसने सोच लिया था कि वो किसी भी हालत में पूरवी को यहाँ पर तो हरा करी रहेगी। हलाकि साक्षी की जो सारी चाले होती हैं वो तो नाकामियाब होती नजर आ रही थी लेकिन यहाँ पर साक्षी की चाल कामियाब हो गई है दरसल यहाँ पर भी पैसे के दम पर साक्षी ने जो चुनाव का सारा गरबर घोठाला है वो सब कुछ कर दिया है पैसे खिला कर कुछ इस तरह से पूर्भी के जो वोर्वी पोर्वी इसते जल्वाए हैं और इसके बाद यहां पर अनौंस हो जाता है साकशी का शॉच तरहां सकता है कि विरेंदर की काफ़ी अच्छी रेपोटिशन है जो है गाईं तो वही पर जब विरेंदर ये सब कुछ देखता है तो वो कहता है कि फिर से इसकी जाच होनी चाहिए और इसके बाद वो और पूर्वी दोनों जाते हैं और चेक करवाते हैं कि एक बार फिर से इसे गिंती कीजिए जिसके बाद साक्षी के बोर्ड जो है वो ज्यादा आते हैं पूर्वी के पेक्षा जिसके बाद साक्षी महाँ पर आती है और कुछ इस तरह से चौन मारती है वीरेंद्र को और कहती है कि आप तसल्ली हो गई मुखी जी आपको देख लिया आपने कि कितना जादा प्यार करते हैं सब मुझसे और यहां पर जो वीरेंद्र है उसे तब भी यकीन नहीं होता हूँ उसे और पूर्वी दोनों को लगता है कि कुछ तो गरबड की है साक्षी ने आपको बता दे कि अब जो है साक्षी का ये जो सच है ये जो भी उसने किया है ये जो कुछ भी हरकत उसने की है इसका पूरी तरीके से पता लगाने वाला है वीरेंद्र और जिस दिन आएगी साक्षी की येवाली सच्चाई । पूरे गाहंवाले निकालेंगे साक्षी को यहां से बाहर और जिसके बाद हमेशा, हमेशा के लिये चली जाएगी साक्षी लेकिन उससे पहले भी बहुत कुछ धूट रहा है वीरेदर जो की मिल जाए साक्षी के खिलाफ और जिसके बाद साक्षी को हमेशा हमेशा के लिए अपनी और पूर्वी की जिंदगी से वैसे भी आप सब को बता दे कि यहां पर जो बच्चे हैं वो तो आप साक्षी से पूरी तरीके से ट्रफरत करने लग गए है तब ही तो देख लीजिए ना जब साक्षी रे कहा कि अपनी वहां से नहीं मिलोगे तो जो मानस और जू ही हैं दोनों ने साफ मना कर दिया कि नहीं हम आपसे बिलकुल भी नहीं मिलेंगे और हम आपसको बिलकुल पसंद नहीं करते हैं जिसके बाद काफी जादा परिशान हो गई थी साक्षी और अब अपनी हरकतों के बाद जीत गई यहां पर चुनाओ इस वीडियो में बस इतना ही